Minimal invasive surgery, जिसे हम सिंपल लैंग्वेज में की होल सर्जरी या लेप्रोस्कोपिक सर्जरी भी बोलते हैं, इसकी जो शुरुआत हुई थी 20वीं सदी के स्टार्टिंग में हो गई थी, लेकिन जो रियली में जिसे लेप्रोस्कोपिक सर्जरी बोलते हैं, इससे हम ये स्टार्ट हुई थी 1990s में। इनिशियली सिर्फ गॉल ब्लैडर सर्जरी जो लेप्रोस्कोपिकली की जाती थी, ग्रेजुअली ये बहुत पॉपुलर हो गई, लेकिन टेक्निकल एडवांसमेंट के साथ ये अब hepatobiliary surgery and colorectal surgery में भी यूज़ होने लगा है। कन्वेंशनली पहले देखा जाए तो सिर्फ ओपन सर्जरी एक ऑप्शन होता था, जिसमें पेशेंट को बहुत बड़ा चीरा लगाया जाता था, जिसकी वजह से उसको बहुत पेन होती थी, रिकवरी स्लो होती थी और उस चीरे में बाद में हर्निया बनने के भी काफ़ी चांसेस होते थे। मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी में जो सर्जरी की जाती है वो बहुत छोटे छोटे 4-5 होल्स के साथ, डिपेंडिंग ऑन the organ और जहाँ पे डिजीज़ है उसके हिसाब से 4-5 छोटे होल बना के सर्जरी की जाती है, जिससे पेशेंट को पेन कम होता है, रिकवरी बहुत जल्दी होती है और उसमें हर्निया बनने के चांस भी as compare to open surgery काफ़ी कम होता है। अगर हेपेटोबिलियरी और गैस्ट्रो सर्जरी की बात करें तो इसमें आज की डेट में ऐसी कोई डिजीज़ नहीं है जो लेप्रोस्कोपी या मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी से ट्रीट ना की जाए। सारी सर्जरी हैं जिसमें अगर पेशेंट फिट है, कोई मेजर कोमॉर्बिडिटी नहीं है पेशेंट को, या बहुत एक्सटेंसिव बड़ा ट्यूमर नहीं है, मोस्टली सारी सर्जरी लेप्रोस्कोपी या रोबोटिक सर्जरी की तरीके से टेक्निक से की जा सकती है। कॉस्ट इस सर्जरी का थोड़ा सा ज़्यादा होता है क्योंकि इंस्ट्रूमेंट्स थोड़े से महंगे होते हैं, लेकिन वो सारा कंपनसेट हो जाता है क्योंकि रिकवरी बहुत फास्ट होती है, Hospital स्टे कम हो जाता है। रोबोटिक और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी का जो एडवांटेज है उसमें पेन कम होता है, स्कार मिनिमम होता है, शॉर्ट इस Hospital स्टे होता है, रिकवरी बड़ी फास्ट होती है। और जो डिजीज़ अगर बोला जाए कि इसमें कौन कौन सी डिजीज़ हैं जो लेप्रोस्कोपी या रोबोटिक सर्जरी के थ्रू की जा सकती हैं, तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट हेपेटोबिलियरी में है लिवर सर्जरीज भी टेक्निकल एडवांसमेंट की वजह से हम रोबोटिक या लेप्रोस्कोपिक सर्जरी से कर सकते हैं। पैंक्रियाटिक डिजीज़ हैं जिसमें पैंक्रियाटिक कैंसर है या पैंक्रियाज में कोई मास है, उसको हम लेप्रोस्कोपी और रोबोटिक टेक्निक से टैकल कर सकते हैं। बिलियरी डिजीज़ हैं, छोटी या बड़ी आंत के ऑपरेशंस हैं जिसमें सारे कैंसर्स भी इंक्लूडेड हैं, स्टोमक की सर्जरी है जिसका कैंसर है, या इसोफेगस की सर्जरी है उसका कैंसर है, ये सारी सर्जरीज आज की डेट में लेप्रोस्कोपी या रोबोटिक टेक्निक से की जा सकती हैं। हमारे पास Manipal Hospital में लेप्रोस्कोपिक एंड रोबोटिक सर्जरी की सारी सुविधाएं अवेलेबल हैं। इसके लिए आप Manipal Hospital में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you.